चलिए तो good evening all of you. आज हम लोग Kinetic Theory of Gases का लेक्चर नंबर टू डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है ना। इसमें हम लोग RMS speed, pressure of gas, thermal kinetic energy of gas, mean free path और Maxwell velocity distribution, degree of freedom जो है ये हम लोग नेक्स्ट क्लास में शुरू करेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे, है ना। चैप्टर इजी है, आप बहुत सारे चीजें क्लास में ऑलरेडी कर चुके हैं, केमिस्ट्री में भी कर चुके हैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले बेटा बात करते हैं कि रियल गैस इक्वेशन, है ना। प्रीवियस क्लास में मैंने पढ़ा था क्या, आइडियल गैस इक्वेशन पढ़े थे ना, आइडियल गैस इक्वेशन। और आइडियल गैस इक्वेशन क्या आया था बेटा, क्या आया था ideal gas equation? PV is equal to क्या आया था, PV is equal to nRT, यही है आइडियल गैस इक्वेशन, है ना।
NRT.
तो ये तो आइडियल गैस इक्वेशन के लिए हमने अप्लाई किया था। और आइडियल क्या है, थ्योरेटिकल कंसेप्ट है। थ्योरेटिकल कंसेप्ट का मतलब कोई भी गैस क्लोजर टू आइडियल तो हो सकता है, लेकिन हंड्रेड परसेंट आइडियल नहीं होता है, है ना। क्योंकि एक्चुअली क्या है ना कि हम दो अजम्पशन कर रहे थे जब हम आइडियल गैस को अप्लाई कर रहे थे, तो हम दो अजम्पशन ले रहे थे। एक तो अजम्पशन हम ये ले रहे थे कि गैस के मॉलिक्यूल्स जो है ना, गैस के जो मॉलिक्यूल्स हैं, इसकी कुछ ना कुछ तो वॉल्यूम होगी भाई, कुछ ना कुछ तो इसकी वॉल्यूम है, कुछ ना कुछ तो ये वॉल्यूम ऑक्यूपाई किया हुआ है। लेकिन आइडियल गैस इक्वेशन जब हम अप्लाई करते हैं तो हम ये एज्यूम करते हैं कि volume of gas is negligible as compare to volume of, sorry, volume of gas molecules is negligible as compare to volume of gas. यानी मान लीजिए कि ये कोई कंटेनर में गैस के मॉलिक्यूल्स है, ठीक है ना, ये गैस के मॉलिक्यूल्स है बेटा, ठीक है ना। अब ये मॉलिक्यूल्स कुछ ना कुछ वॉल्यूम तो ऑक्यूपाई किए होंगे, अगर इसको मैं पकड़ के खींच दूँगा तो ये कुछ ना कुछ तो जगह पे सिकुड़ के आ जाएँगे, यहाँ पर जमा हो जाएँगे। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि गैस के मॉलिक्यूल्स कुछ ना कुछ वॉल्यूम ऑक्यूपाई किए हुआ है, जिसको आप नेग्लिजिबल मान रहे हो, आइडियली आप नेग्लिजिबल मान रहे हो, बट प्रैक्टिकली गैस के मॉलिक्यूल्स के कुछ ना कुछ वॉल्यूम्स होते हैं जिसको आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। दूसरा एजम्पशन क्या कर रहे थे कि आप जो, जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं, आप ये लेते हो कि मॉलिक्यूल्स के बीच में कोई इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं है। ये दो अजम्पशन बहुत आप लिए, बट एक्चुअली गैसेस के मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, यानी आप उसको एक्चुअली नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। तो रियल गैस ये दोनों चीजों को फॉलो नहीं करता है, इसलिए आइडियल गैस में आपको दो करेक्शन करने पड़ेंगे। एक किसमें करेक्शन करना पड़ेगा बेटा, वॉल्यूम में करेक्शन करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आप गैस के मॉलिक्यूल्स के वॉल्यूम को कंसीडर करोगे। और दूसरा किसमें करेक्शन करना पड़ेगा बेटा, प्रेशर में करेक्शन करना पड़ेगा। क्यों प्रेशर में करेक्शन करना पड़ेगा? क्योंकि आपके पास एक एडिशनल फोर्स है, that is the force between the molecules, जिसको आप पहले नेग्लेक्ट कर रहे थे। आइडियल गैस में आप नेग्लेक्ट कर रहे हो, लेकिन रियल गैस कहता है कि नहीं भाई, मॉलिक्यूल और एक्चुअली मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स लगता है। तो यहाँ पर हमारा जन्म लेता है क्या, real gas equation. Real gas equation.
और रियल गैस इक्वेशन क्या कहेगा? P plus दिखा हुआ आपको A N square by V square ये देखिए प्रेशर मैंने करेक्शन कर दिया, फिर मैंने क्या कर दिया? वॉल्यूम में करेक्शन कर दिया इज इक्वल टू क्या हो गया मेरा एन आर ठीक है ना? जहाँ सारी चीज़ें तो आप जानते हो पी क्या प्रेशर है वी क्या वॉल्यूम है एन क्या नंबर ऑफ़ मोल्स है आर क्या है गैस कांस्टेंट और टी क्या है टेम्परेचर है। बस दो चीज़ें आई, इसको वैंडर वाल इक्वेशन भी बोलते हैं बेटा। ये जो मेरा इक्वेशन आया है, इसको मैं वैंडर वाल गैस इक्वेशन भी बोलता हूँ, या वैंडर वाल रियल गैस इक्वेशन भी बोलते हैं। तो मेरे पास दो कांस्टेंट आया है, एक क्या आया ए और एक क्या आया बी दो कांस्टेंट आया ना एक्स्ट्रा जो रियल गैस इक्वेशन में नहीं था। तो इसको हम बोलते हैं बेटा वैंडर वाल वैंडर वाल कांस्टेंट और इसकी वैल्यू जो है वो नेचर ऑफ़ गैस पे डिपेंड करेगी। वैल्यू किस पे डिपेंड करेगी बेटा? नेचर ऑफ़ गैस पे डिपेंड करेगी। इसका मतलब ये हो गया कि हर गैस के लिए वैल्यू अलग अलग होगा, लेकिन एक पर्टिकुलर गैस के लिए कांस्टेंट होगा। जैसे हाइड्रोजन के लिए कुछ और होगा, ऑक्सीजन के लिए कुछ और होगा, हीलियम के लिए कुछ और होगा, लेकिन एक पर्टिकुलर गैस के लिए तो ये आप किसके लिए लगा सकते हो? रियल गैस इक्वेशन के लिए लगा सकते हो। क्लियर है यहाँ तक सभी आदमी को? यानी आइडियल से थोड़ा सा हटके हमारा क्या आया है? रियल गैस इक्वेशन आया ठीक है? चलिए, अब यहाँ पर आता है बेटा RMS speed of a gas. RMS को बेसिकली एक्चुअली हम बोलते हैं फुल फॉर्म इसका जो होगा that is root mean square. क्या हो जाएगा बेटा? रूट मीन स्क्वायर, है ना? तो मान लीजिए कि गैसेस के बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं, एन नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स है, सब कुछ ना कुछ स्पीड के साथ मूव कर रहे हैं। ये पहला वाला है that is moving with V1 speed, ये दूसरे मॉलिक्यूल्स है that is moving with V2 speed, ये तीसरा मॉलिक्यूल्स है that is moving, आपको पता है कि गैस के मॉलिक्यूल्स रैंडमली मोशन कर रहे हैं, ये एन नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स है, इसकी स्पीड क्या है? वीएन है। ठीक है बेटा, समझ रहे हो ना बात? तो आरएमएस स्पीड हमको निकालना है, तो आरएमएस स्पीड क्या करे? स्क्वायर। तो पहले क्या करो, वेलोसिटी का स्क्वायर, यानी आप उल्टा आओ, रूट मीन स्क्वायर, तो पहले आप वेलोसिटी का स्क्वायर कर दो, तो जितनी भी वेलोसिटी है v1 का स्क्वायर प्लस v2 का स्क्वायर प्लस v3 का स्क्वायर, सो ऑन कहाँ तक चला जाएगा बेटा? Vn का स्क्वायर। अब क्या कह रहा है उसका मीन, पहले क्या करना है बेटा? स्क्वायर, उसके बाद क्या करना उसका मीन, तो मैंने निकाल दिया उसका स्क्वायर, फिर उसका निकाला मीन, तो कितने नंबर है उससे डिवाइड कर दो, मीन आ गया, जिसको आप एवरेज भी बोलते हो। फिर क्या कह रहा है उसका क्या कर दीजिए आप, रूट, रूट मीन स्क्वायर। पहले आप वेलोसिटीज का क्या करो स्क्वायर, फिर वेलोसिटीज का निकालो मीन, और फिर उसका कर दो रूट, तो वो मेरा बन जाएगा रूट मीन स्क्वायर, यानी that is the V R M S.
क्लियर है बेटा वीआरएमएस समझ में अब वीआरएमएस स्पीड का एक और फॉर्मूला होता है मेरे पास। अगर आपको वीआरएमएस निकालना है तो मेरे पास एक और फॉर्मूला है three R T by M. यहाँ पे आर क्या है? गैस कांस्टेंट, टी क्या है? Temperature, and M is the molar mass of gas. M क्या है बेटा? मोलर मास। जिसका भी निकालना है उसका मोलर मास रखना है, that capital M is molar mass. अच्छा, मोलर मास जैसे हाइड्रोजन गैस है तो हाइड्रोजन गैस का मोलर मास कितना होगा? एक मोल हाइड्रोजन का कितना मास होगा? H2 का एक मोल हाइड्रोजन का कितना मास होगा बेटा? 2 ग्राम। लेकिन चूँकि आपको सब एसआई यूनिट में रखना है, जैसे टेम्परेचर आप केल्विन में रखोगे, आर किस क्या रखोगे? 8.314 इंटू टेन पे पावर आर 8.314 जूल पर मोल केल्विन इनवर्स। तो यहाँ पर जो आपको मोलर मास रखना है वो किसमें रखना है? केजी में रखना है। ध्यान रखोगे, याद रखना है इसको कि मोलर मास जब भी आरएमएस स्पीड निकालने के लिए लगाओगे तो आप किसमें रखोगे? केजी में रखोगे, यानी केजी में।
क्या बोला है टूट रहा है कैसा भी?
क्लियर है?
टूट रहा ही है। अच्छा।
अब यहाँ पे देख लो, क्योंकि प्रीवियस क्लास में मैंने आपको बताया था कि R is equal to क्या होता है बेटा? Boltzmann constant into Avogadro number. यही होता है ना, R is equal to, R is equal to तो Boltzmann constant into Avogadro number होता है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, V R M S is equal to root under three, R की जगह क्या करोगे आप? Boltzmann constant into Avogadro number divided by क्या हो जाएगा बेटा? मोलर मास। अब मोलर मास को आप क्या लिख सकते हो? रूट अंडर थ्री, अच्छा टी भी आएगा यहाँ पे, सॉरी, तो क्या लिख सकते हो? Three K B Avogadro number into T divided by molar mass को क्या लिख सकते हो? Mass of each molecules into Avogadro number लिख सकते हैं ना बेटा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये और ये कैंसिल हो जाएँगे, एवोगाड्रो नंबर और एवोगाड्रो नंबर। तो यहाँ पर वी आर एम एस का एक और फॉर्मूला मेरा बन गया, root under three Boltzmann constant temperature divided by mass of small M है ये, mass of each molecules. Clear बेटा? यहाँ जो स्मॉल एम मैंने लिखा है ना, that is mass of each molecule. Clear बेटा? यहाँ पर आया समझ में? चलिए अब यहाँ पर दिया हुआ एक क्वेश्चन देख लीजिए।
Yes sir.
कह रहा है two molecules of a gas, gas के दो मॉलिक्यूल्स के एक का स्पीड और दूसरे का स्पीड दिया हुआ है, ठीक है ना। तो v1 is कह रहा है रूट मीन स्क्वायर, दो दिया हुआ है ना। v1 is equal to कितना दिया बेटा बोलो? नाइन इंटू टेन पे power six metre per second. v2 is equal to कितना दिया है? वन इंटू टेन पे power six metre per second, ठीक है ना। तो यहाँ पर कह रहा है कि आरएमएस निकालो, तो जब इंडिविजुअल दिया रहेगा तो क्या करोगे? RMS is equal to root under यहाँ पे दो है तो आप क्या करोगे? V1 का स्क्वायर प्लस v2 का स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू।
क्लियर है बेटा? तो यहाँ पर कर दो रूट अंडर we one की वैल्यू कितनी दी है? नाइन इंटू टेन पे पावर सिक्स का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा? वन इंटू टेन पे पावर सिक्स का स्क्वायर डिवाइडेड बाई टू जितने नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स होंगे उससे आप क्या करोगे? डिवाइड कर दोगे। तो V R M S is equal to क्या हो जाएगा बेटा बताओ? रूट अंडर नाइन का कितना हो जाएगा? एटी वन इंटू टेन पे पावर ट्वेल्व प्लस में क्या हो जाएगा? वन इंटू टेन पे power twelve divided by two ten पे पावर ट्वेल्व कॉमन हो जाएगा ना यहाँ पर? हो जाएगा ना कॉमन टेन पे पावर ट्वेल्व तो यहाँ पर क्या करोगे बेटा? टेन पे power twelve into eighty one plus one divided by two तो V R M S is equal to क्या हो जाएगा? रूट अंडर टेन पे power twelve into eighty two divide by two cut जाएगा कितना हो जाएगा? टेन पे पावर ट्वेल्व का कितना लिएगा? टेन पे पावर सिक्स और क्या बच गया? रूट फोर्टी वन अब रूट फोर्टी वन और रूट फोर्टी वन का वैल्यू अगर नहीं पता तो ऑप्शन देख लो। एक्चुअली मैं इसका एक ट्रिक बताता हूँ। रूट थर्टी सिक्स रहेगा तो कितना आएगा? सिक्स आएगा। रूट फोर्टी नाइन रहेगा तो कितना आएगा? सेवन आएगा। तो ये जो रूट फोर्टी वन है ना, इन दोनों के बीच का ही कोई वैल्यू है? यानी कि आपका जो रूट आएगा वो सिक्स और सेवन के बीच का ही कोई आएगा। और सिक्स और सेवन के बीच का ऑप्शन नंबर कौन सा है? छत्तीस से उनचास के बीच में ही फोर्टी है ना? तो सिक्स और सेवन के बीच का कौन सा ऑप्शन है? यही है। तो क्या कर सकते हो आप? Six point four into ten पे power six metre per second. Done बेटा? तो ये मैंने आरएमएस निकाल दिया, है ना? अगर आर और टी के फॉर्म में रहता, आरएमएस देख रहे हो ना, कई सारे फॉर्मूला है, ये इंडिविजुअल के लिए है और ये क्या है, जब आपका आर और टी के फॉर्म में दिया रहेगा तो ये लगाइएगा, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के टर्म्स में दिया रहेगा तो ये लगा दीजिए। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। There are according to kinetic theory of gases at absolute zero, यानी एब्सोल्यूट जीरो पर क्या होगा? तो एक्चुअली अभी हम लोग पढ़े ना, V R M S is equal to क्या है बेटा बताओ? V R M S is equal to three R T by M. अब जीरो पुट करोगे तो यहाँ पे V R M S is equal to क्या हो जाएगा? जीरो। सिमिलरली आगे अभी हम लोग देखेंगे V average, average velocity is equal to हो जाएगा eight pi into R T by M, ठीक है ना, एवरेज स्पीड। अभी आगे हम लोग देखेंगे जब हम लोग थोड़ा ला, लास्ट में हम लोग देखेंगे average speed is equal to, ठीक है ना, तो average speed is equal to क्या हो जाएगा बेटा? Root under eight by pi into R T by M. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? आर टी बाई एम। यहाँ भी टी की वैल्यू जीरो पुट करोगे तो एवरेज वेलोसिटी क्या हो जाएगा? जीरो। सिमिलरली एक आता है V M P S, most probable speed, इसको भी देखेंगे अभी आगे। तो ये होता है बेटा two R T by M.
तो ये भी टी ज़ीरो पुट करोगे तो क्या हो जाएगा? यानी जो भी स्पीड है, चाहे आरएमएस स्पीड, चाहे एवरेज स्पीड, चाहे मोस्ट प्रोबेबल स्पीड, क्या हो जाएगा? ज़ीरो। तो आप कह सकते हो कि Kinetic Theory ये कहता है कि मॉलिक्यूल का मोशन क्या हो जाएगा? स्टॉप हो जाएगा। उसको जितने भी तरह के उसके पास वेलोसिटीज वो पोजेस करता है वो सारे क्या हो जाएँगे? ज़ीरो हो जाएँगे। क्लियर है बेटा यहाँ तक? चलिए अब आ जाइए प्रेशर ऑफ गैस। हमको, आपको पता है ना, प्रीवियस क्लास में आपको बताए थे जब पोस्टुलेट्स ऑफ Kinetic Theory बताए थे, तो हम क्या कि एक्चुअली गैस जो प्रेशर एक्सर्ट करता है that is the collision between the gas molecules with the wall of the container. Container के वाल से जो उसका कोलिजन होता है that is the real cause of the pressure of gas. तो मैं मान लीजिए कि एक मैं कंटेनर ले रहा हूँ और वो किस शेप का ले रहा हूँ, क्यूब शेप का ले रहा हूँ। यानी यहाँ पर मेरे पास क्या है बेटा, एक क्यूब है, ठीक है ना, ठीक है, क्यूब शेप है, ओके। अब यहाँ पर मान लीजिए कि इस क्यूब की जो लेंथ है वो कितना है, एल है, ओके। अब यहाँ पर क्या हो जाएगा कि यहाँ पर एक मॉलिक्यूल्स है, है ना। अब ये मॉलिक्यूल्स गए यहाँ पर कोलाइड किए, तो इसकी स्पीड कितनी हो जाएगी, यूएक्स, और इसका मास कितना हो जाएगा, एम। मान लीजिए कुछ ना कुछ स्पीड से जाके दीवार के साथ क्या किया, कोलिजन हुआ। फिर यहाँ से ये वापस आएगा, तो मैं इसकी स्पीड को फिर यूएक्स ले रहा हूँ, इलास्टिक कोलिजन है और मास एम है। तो एक्चुअली यहाँ पर ये जो वाल के साथ जो मॉलिक्यूल जाकर कोलाइड कर रहा है ना, that is the causes of pressure. तो एक्चुअली यहाँ पर फोर्स निकालना पड़ेगा, और चूँकि मॉलिक्यूल्स की मोमेंटम भी है, मान लो जाने का मोमेंटम उसका इनिशियल मोमेंटम पीआई ले लो और आने का मोमेंटम पीएफ ले लो, that is the final momentum. और ये मोमेंटम के चेंज में उसने कितना टाइम लिया, टी टाइम लिया, है ना। तो चेंज इन मोमेंटम से फोर्स आ जाएगा और एरिया से डिवाइड करोगे तो प्रेशर आ जाएगा। तो मैं इनिशियल मोमेंटम ले रहा हूँ, इनिशियल मोमेंटम कितना हो जाएगा, मास इंटू वेलोसिटी। तो मास कितना है एम और वेलोसिटी कितना है यूएक्स। सिमिलरली फाइनल मोमेंटम कितना हो जाएगा बेटा एम, लेकिन वेलोसिटी कितना हो जाएगा minus U X. Minus U X का मतलब वो इधर आ रहा है, ठीक है ना। तो ये कितना हो जाएगा माइनस एम यू एक्स, ठीक है ना। अब यहाँ पर आ जाएगा बेटा चेंज इन मोमेंटम। तो चेंज इन मोमेंटम क्या हो जाएगा, final momentum minus initial momentum, that is minus M U X minus M U X, ये दोनों क्या हो जाएँगे minus two M U X, यानी इतना मोमेंटम का आपका चेंज आ गया। ये तो माइनस साइन तो जस्ट डायरेक्शन को इंडिकेट कर रहा है। अगर मैं सिर्फ इसको मैग्नीट्यूड के टर्म्स में लिख दूँ, यानी सिर्फ magnitude of change of momentum लूँ, तो मैं क्या लिख सकता हूँ, माइनस टेन यू एक्स। मतलब माइनस साइन को, माइनस साइन जस्ट इंडिकेट की डायरेक्शन जो है, चेंज का डायरेक्शन जो है नेगेटिव है, है ना। अगर सिर्फ वैल्यूज में मैं रखूँ, उसकी सिर्फ मैग्नीट्यूड रखूँ तो टू एम यू एक्स हो जाएगा, है ना। अब मैं यहाँ पर बनाना हूँ rate of change of momentum. तो रेट ऑफ किसी भी चीज का रेट कैसे होता है बताओ, Rate of change of momentum. तो rate of change of momentum क्या हो जाएगा बेटा? उसको टाइम से डिवाइड कर दोगे तो delta P by T is equal to क्या हो जाएगा? Two M U X by T. और rate of change of momentum क्या हो जाएगा? न्यूटन का सेकेंड लॉ क्या कहता है कि force is directly proportional to rate of change of momentum. तो यहाँ पर आप क्या करोगे? F is equal to, क्योंकि के रखते हैं यहाँ पर कांस्टेंट तो, तो वन आ जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा? Two M U X by T. इतना मेरा फोर्स आ गया। इसको चलो वन मान लो और इसको इक्वेशन नंबर टू मान लो। अब देखो मेरे को टाइम निकालना है, तो एक्चुअली अगर मैं कंसिडर कर रहा हूं कि ये मॉलिक्यूल्स जो है ना, ये यहाँ जा रहा है, कोलाइड किया और कोलाइड करने के बाद फिर ये वापस आ रहा है, तो ये कितना डिस्टेंस जा रहा है? एल डिस्टेंस जा रहा है, यानी ऐसे मॉलिक्यूल्स गया है ना, ये कोलिजन किया, एल डिस्टेंस इसने कवर किया, फिर यहाँ पर वॉल के साथ कोलिजन करने के बाद फिर ये वापस आ गया, तो ये एल डिस्टेंस और कवर किया, तो कितना टाइम इज इक्वल टू क्या होता है बेटा बताओ? डिस्टेंस बाई वेलोसिटी होता है ना। तो टाइम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? कितना डिस्टेंस कवर किया उसने? टू एल, और वेलोसिटी कितना हो जाएगा? You x, you x से हो जा रहा है, you x से आ रहा है। तो यहाँ पर अगर मैं पुट करूं तो आप फोर्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बताओ? F is equal to two M U X by T, तो टी की जगह आप क्या रख सकते हो? Two L by U X रख सकते हो ना बेटा, टाइम की जगह। अब यहाँ पे फोर्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? टू एम यू एक्स, ये you x जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा you x divided by कितना हो जाएगा बेटा? यहाँ पर चलो टू एल तो है रहेगा है ना, तो टू से टू कट कर दो, यानी कितना हो जाएगा? एम यू एक्स का square by L, that is the force. Force आ गया यहाँ तक। अब मुझे निकालना है प्रेशर, तो प्रेशर इज इक्वल टू क्या होता है बेटा बताओ? प्रेशर इज इक्वल टू क्या होता है? फोर्स पर यूनिट एरिया। तो यहाँ पर फोर्स आ गया मेरा M U X square by L, तो यहाँ पर फोर्स रख दो, that is M U X square by L, है ना, इनटू क्या रखना है आपको? इनटू क्या रखना है? एरिया। तो एरिया क्या हो जाएगा? यही एरिया रखोगे ना आप, दैट इज द एरिया ना, क्यूब का जो साइड है यही एरिया लोगे आप, इसका एरिया रखोगे, ये वाला पार्ट का एरिया। तो इसका एरिया कितना हो जाएगा क्यूब का? ये साइड का एरिया क्या हो जाएगा? ये एक स्क्वायर टाइप का है, तो क्या हो जाएगा? लेंथ का स्क्वायर, यानी क्या हो जाएगा? एल स्क्वायर। तो ये क्या बन जाएगा? एम यू एक्स का स्क्वायर बाई एल क्यूब। अब एल क्यूब क्या होता है? क्यूब का वॉल्यूम होता है, साइड का क्यूब। तो प्रेशर इज इक्वल टू क्या हो गया बेटा? M U X square by volume. ये मेरा आ गया प्रेशर।
अब याद करो जब पोस्टुलेट्स ऑफ Kinetic Theory जब मैं करा रहा था तो पोस्टुलेट्स ऑफ Kinetic Theory में मैंने आपको एक बात बताया था और मैंने ये बोला था u point number two, u square is equal to three u x square, के molecules are move randomly moving along a straight line, ऐसे ही कुछ कराया था। तो यहाँ से करोगे तो u x square is equal to क्या हो जाएगा बेटा, यू स्क्वायर बाई थ्री। तो यहाँ पर पुट कर सकते हो आप, तो p is equal to क्या हो जाएगा बेटा बताओ, m you x square. तो ये क्या हो जाएगा, u square by three v, that is the pressure exerted by, लेकिन ये प्रेशर कितना आया फॉर सिंगल मॉलिक्यूल्स के लिए आया, सिंगल ही मॉलिक्यूल्स के ना, एक मॉलिक्यूल्स इतना प्रेशर एक्सर्ट कर रहा है। अब उसमें एक मॉलिक्यूल्स तो है नहीं, कई सारे मॉलिक्यूल्स हैं, तो मैं लिखता हूँ for n number of molecules. क्या लिख रहा हूँ बेटा, for n number of molecules, मुझे एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के लिए काम करना है। तो एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के लिए क्या हो जाएगा बताओ, तो P is equal to क्या हो जाएगा, m बाई थ्री भी तो कॉमन रहेगा, और you square के लिए आप क्या लिख सकते हो, you one का स्क्वायर प्लस you to का स्क्वायर प्लस यू थ्री का स्क्वायर, सोन कहाँ तक चला जाएगा बेटा, यू एन का स्क्वायर, क्योंकि सभी की स्पीड अलग अलग है, तो मैंने कर दिया। अब मैथमेटिकली आप लोग मैथ के स्टूडेंट हैं, डिवाइड कर सकते हो एन से और मल्टीप्लाई कर सकते हो एन से, मैथमेटिकली तो ऐसा कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये बताओ कि ये वाला पार्ट क्या बन जाएगा, ये क्या बन जाएगा ये वाला पार्ट, अभी मैंने बताया हूँ रूट अंडर we one का स्क्वायर प्लस we to का स्क्वायर प्लस we three का स्क्वायर सो वन बाई एन क्या होता है, वी आर एम एस। तो स्क्वायर करोगे तो रूट हट जाएगा, यानी ये क्या बच जाएगा आपका, M N by three V into क्या हो जाएगा, वी आर एम एस। ये मेरा प्रेशर लगा एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के लिए। अब ए, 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 एक मॉलिक्यूल्स का मास एम है और एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है, तो टोटल मास ऑफ गैस कितना हो जाएगा, एम इंटू एन हो जाएगा। That is not the molar mass, that is the total mass of gas, ठीक है ना। तो आप इसको क्या लिख सकते हो बेटा, P is equal to, यानी P is equal to आप लिख सकते हो capital M divided by three V into क्या लिख सकते हो आप, वी आर एम एस का सॉरी स्क्वायर। यानी इतना प्रेशर जो है आपके मॉलिक्यूल जो है वो एक्सर्ट कर रहे हैं। अब यहाँ पर क्या आया बेटा, mass by volume. Mass by volume को आप क्या लिख सकते हो बेटा बताओ, डेंसिटी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन बाई थ्री रो और क्या हो जाएगा, वी आर एम एस का square, that is the pressure exerted by n number of molecules, where rho is density of gas. Clear है, समझ में आ गया?
कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं है। अब यहाँ पर देखिए मैं आता हूँ, यहाँ पर तो मैं प्रेशर का तो डेरिवेशन कर लिए, है ना, कुछ किया नहीं हो, बस चेंज इन मोमेंटम टाइम से डिवाइड कर दिया तो rate of change of momentum बन गया, rate of change of momentum force हो गया, उसको मैंने डिवाइड कर दिया एरिया से तो प्रेशर बन गया, और उसके बाद सिंगल मॉलिक्यूल्स के लिए और एन मॉलिक्यूल्स के लिए किया, उसके बाद मैंने वी आर एम एस पुट कर दिया, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो बेटा काइनेटिक एनर्जी, एक और चीज यहाँ पर प्रूफ करते हैं काइनेटिक एनर्जी। तो काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगा, एक सिंगल मॉलिक्यूल्स के लिए कितना हो जाएगा, one by two M U square, half M V square होता है ना, ये किसके लिए हो जाएगा बेटा, फॉर अ सिंगल मॉलिक्यूल्स। मान लीजिए मेरे पास एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स है, तो kinetic energy is equal to क्या हो जाएगा बेटा बताओ, वन बाई टू क्या हो जाएगा, एम इंटू यू वन का स्क्वायर प्लस यू टू का स्क्वायर, सोन कहाँ तक चला जाएगा बेटा, यू एन का स्क्वायर, और डिवाइडेड बाई क्या करोगे, एन इंटू क्या करोगे, एन। ये एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स के लिए आया, इसको मैं के डैश मानता हूँ, इसको मैं के मानता हूँ। तो kinetic energy is equal to क्या हो जाएगा, ये तो वी आर एम एस हो जाएगा ना ये, तो क्या हो जाएगा बेटा, one by two M N into क्या हो जाएगा, वी आर एम एस का स्क्वायर। और एम एन को आप क्या लिख सकते हो, टोटल मास ऑफ गैस लिख सकते हो ना, लिख सकते हो बेटा, ये तो वी आर एम एस मेरा हो गया, ठीक है ना। और एम क्या है, mass of each molecules, small m is always the mass of each molecule, ध्यान रखिएगा, मास ऑफ ईच मॉलिक्यूल्स, एक मॉलिक्यूल्स का mass, N number of gas के मॉलिक्यूल्स है तो एन से डिवाइड कर दोगे तो ये क्या आ जाएगा बेटा, टोटल मास ऑफ गैस आ गया। तो ये कितना हो जाएगा, kinetic energy is equal to बताओ, one by two M V R M S का square. The capital M is the mass of gas, it's not a mass of each molecule, that is the mass of gas. अब यहाँ पर मेरे को एक चीज निकालना है बेटा, that is the energy density. Kinetic energy आ गया यहाँ पर, अब मुझे निकालना बेटा एनर्जी डेंसिटी। तो एनर्जी डेंसिटी क्या हो जाएगा, एनर्जी डेंसिटी को मैं किससे इंडिकेट कर रहा हूँ, ई से। तो डेंसिटी, डेंसिटी का मतलब energy per unit volume is known as energy density. तो सिंपल एनर्जी डेंसिटी क्या हो जाएगा, ई इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा, energy per unit volume is energy density. तो मुझे यहाँ पर अगर एनर्जी डेंसिटी निकालना होगा तो ई इज इक्वल टू क्या आया energy, that is the energy ना, kinetic energy one by two capital M V R M S का स्क्वायर डिवाइड कर दीजिए उसको वॉल्यूम के साथ, तो वो मेरा क्या बन गया बेटा, क्या बन गया यहाँ पर, एनर्जी डेंसिटी बन गया। अब यहाँ पर आप क्या पुट करोगे, E is equal to one by two mass by volume है ये, तो मास बाई वॉल्यूम क्या हो जाएगा, rho, and that is V R M S का स्क्वायर।
ये मेरा आ गया बेटा energy density. It's not energy, it's energy density. याद रखिएगा, energy is this kinetic energy या एनर्जी कह लो, इसके लिए ये फॉर्मूला लगाओगे आप in in molecules of mass के लिए। सिंगल के लिए तो आपको पता ही है, ठीक है ना। और एनर्जी डेंसिटी लगाना है तो आप one by two rho R M S लगाओगे। अब मैं दोनों को डिवाइड करता हूँ, प्रेशर बाय एनर्जी। तो देखो मेरा प्रेशर क्या आया बेटा, one by three rho R M S का स्क्वायर आया ना, वी आर एम एस का स्क्वायर। तो प्रेशर क्या हो जाएगा, one by three rho V R M S का स्क्वायर। और एनर्जी डेंसिटी कितना है बेटा, one by two rho V R M S का स्क्वायर। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन बाई थ्री और one, one by rho R M S और रो आर एम एस कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ क्या बच गया, पी बाई ई। तो P by E is equal to क्या हो जाएगा, वन बाई थ्री, और ये टू ऊपर चला जाएगा ना, टू बाई वन यानी कितना हो जाएगा, टू बाई थ्री। यानी प्रेशर बाई एनर्जी डेंसिटी का रिलेशन क्या होता है, टू बाई थ्री। ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट रिलेशन। सही है बेटा। या मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, pressure is equal to two by three into E. Done. किसी को कोई डाउट यहां तक? Kinetic energy of single molecules, फिर एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, फिर टोटल काइनेटिक एनर्जी निकाल दिया, फिर एनर्जी डेंसिटी, डेंसिटी पता ही है, जैसे density mass by volume, density निकालने के लिए मैंने वॉल्यूम से डिवाइड कर दिया तो मेरा एनर्जी डेंसिटी आ गया one by two rho V R M S square, और पी बाई ई मैंने कर दिया जो टू बाई थ्री आ रहा है। ओके, क्लियर यहां तक? चलिए अब यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया है बेटा, relation between pressure and energy. Actually it's not energy, यहाँ पर होना चाहिए हमारा एनर्जी डेंसिटी। तो कौन सा आंसर होगा यहाँ पर? What will be the option? Energy density और प्रेशर में क्या रिलेशन है? P by E is equal to क्या आया है मेरा? Two by three, two by three है ना, P by E is equal to three by two नहीं बेटा, टू बाई थ्री है, है ना। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, P is equal to क्या हो जाएगा बताओ, two by three into E जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए ना। ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, if 10 पे power 22 gas molecules each of mass 10 पे power minus 22 kg collides with the surface perpendicular to it elastically per second over an area. तो यहाँ पर देखो क्या दिया हुआ है, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स दिया हुआ है, गैस का मास, एक गैस का मास दिया हुआ है, पर सेकेंड दिया हुआ है, एरिया दिया हुआ है, तो प्रेशर आपसे पूछ रहा है।
तो फोर्स क्या हो जाएगा? सबसे पहले चेंज इन मोमेंटम क्या हो जाएगा बेटा? टू एम यू एक मॉलिक्यूल्स का होता है ना चेंज इन मोमेंटम अभी पीछे देखें एन नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स है तो ऐसे मल्टीप्लाई कर दो एन से। तो क्या बच गया? Two M N U total change in momentum अब फोर्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? Change in momentum by time तो टाइम क्या दिया? पर सेकंड पर सेकंड का मतलब एक सेकंड तो कितना हो जाएगा? Two M N U by one मतलब वही हो गया टू एम एन यू अब यहाँ पर निकालना है मेरे को प्रेशर तो प्रेशर इज इक्वल टू क्या हो जाएगा बेटा बताओ? फोर्स अपॉन एरिया तो ये तो आ गया आपका force two M N U divide by area area is also one metre square one हो गया, यानी फॉर्मूला वही का वही रह जाएगा टू एम एन यू और यहाँ सब क्या वैल्यू पुट कर दो टू एम स्मॉल एम क्या mass of each gas that is ten पे पावर माइनस ट्वेंटी सिक्स एन कितना है टेन पे power twenty two N N moles of molecules of gas और स्पीड कितना है टेन पावर फोर तो ये कितना आ जाएगा टू इंटू टेन पे power minus twenty six into ten पे पावर प्लस ट्वेंटी सिक्स तो माइनस ट्वेंटी सिक्स और प्लस ट्वेंटी सिक्स कैंसिल हो गया। P is equal to क्या हो जाएगा टू पास्कल तो यहाँ पर बोल रहा है the pressure exerted by gas molecule will be the order of कितने के ऑर्डर में होगा? जैसे टू इंटू टेन पे पावर टेन होगा तो मतलब टेन के ऑर्डर में होगा। तो यहाँ पर आप इसको ऐसे भी तो लिख सकते हो pressure is equal to two into ten पे पावर ज़ीरो क्योंकि किसी भी चीज़ पे पावर ज़ीरो होती है तो उसकी वैल्यू कितनी होती है? वन यानी आंसर क्या हो जाएगा? टेन पे पावर ज़ीरो टेन पे कोई पावर ही नहीं आ रहा, सिर्फ़ एक वैल्यू आ रहा है टेन पे पावर ओके चले आगे। अब यहाँ पर दिया हुआ। An ideal gas occupies a volume of एक आइडियल गैस है जो वॉल्यूम ऑक्यूपाई कर रहा है that is two metre cube at a pressure of three into ten power six pascal the energy of the gas is gas को आपकी एनर्जी निकालनी है। तो अभी हम लोग पढ़े हैं ना P by E तो P by E is equal to क्या होता है बेटा? थ्री बाई टू ई अब यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दो आप। क्रॉस गुना करोगे तो कितना हो जाएगा? Two E is equal to three P तो ई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? थ्री पी बाई टू तो is equal to three into pressure कितना है? थ्री इंटू टेन पे power six by two is equal to कितना हो जाएगा? Nine by two into ten power six ये ई आया है तो ई क्या है यहाँ पर? Energy density it's not energy it's energy density यानी ई जो है ना मेरा, ये एनर्जी डेंसिटी है। और एनर्जी डेंसिटी क्या होता है बेटा? एनर्जी बाई वॉल्यूम यानी हमको ये जो आया है, ये एनर्जी डेंसिटी की वैल्यू आई है। तो यानी आप लिख सकते हो energy by volume is equal to nine by two into ten power six. तो एनर्जी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा बेटा बताओ? Nine by two into ten power six into volume. तो ये कितना हो जाएगा बेटा? Nine by two into ten power six into volume कितना है? टू, वॉल्यूम से तो गुना करना पड़ेगा, इंटू टू कट गया, तो एनर्जी इज इक्वल टू मेरा क्या आ जाएगा बताओ? टू और टू कैंसिल हो गया, नाइन इंटू टेन पे पावर सिक्स जूल। ई से मेरा एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम आया, एनर्जी नहीं आया, एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम आया। अब मैं एनर्जी पर यूनिट वॉल्यूम को निकाला और वॉल्यूम को ले जाकर मल्टीप्लाई कर दिया, means option number C. Okay, clear है बेटा यहाँ तक सभी आदमी को? चलिए अब यहाँ पर आता है बेटा translational kinetic energy of the molecules, ठीक है ना, translational kinetic energy of the molecules. तो अगर मैं लूँ एक गैस मॉलिक्यूल्स, मैं लिख दूँ यहाँ फॉर अ गैस मॉलिक्यूल्स, ठीक है ना, तो एक गैस मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी जो है that is ई के, मैं लिखता हूँ यहाँ पर, that is one by two mass, और क्या लिखोगे आप, वी आर एम एस का स्क्वायर। अभी हम लोग देखें ना half M V V R M S का स्क्वायर, यहाँ पे देखो काइनेटिक एनर्जी आया है बेटा यहाँ पर, तो यहाँ पर एक मॉलिक्यूल्स का मैं निकाल रहा हूँ, तो एक मॉलिक्यूल्स का मास मैं कितना ले रहा हूँ M, and that is V R M S का स्क्वायर, सिंगल मॉलिक्यूल्स का मैं निकाल रहा हूँ, ठीक है ना। अब अभी आप देखिए हो यहाँ पर थोड़ी देर के लिए बात फॉर अ गैस मॉलिक्यूल्स, एक सिंगल गैस मॉलिक्यूल्स के V R M S is equal to क्या आया था मेरा अभी, root under three R T by M, ये आया था ना बेटा वी आर एम एस के लिए, अभी हम लोग थोड़ी देर पहले किए थे वी आर एम एस। अब यहाँ पर करो वी आर एम एस का स्क्वायर, तो वी आर एम एस का स्क्वायर कितना हो जाएगा three R T by M, तो यहाँ पुट कर सकते हैं हम, यानी kinetic energy is equal to क्या हो सकता है वन बाई टू, और ये कितना हो जाएगा three R T by M into small M, तो ये वाला है ही, यानी मेरा kinetic energy is equal to कितना आ गया बेटा बताओ, one by two small M, sorry three by two कर लो, small M T by M. Clear बेटा यहाँ तक सभी आदमी को क्लियर है ना? अब यहाँ पे देखो एक्चुअली क्या है ना, ये जो मोलर आर है, तो आर इज इक्वल टू मैंने आपको बताया है कि आर इज इक्वल टू क्या होता है, Boltzmann constant into Avogadro number. तो यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ kinetic energy is equal to three by two small M, यहाँ पर क्या लिखोगे आप, Boltzmann constant into Avogadro number into T divided by, यहाँ क्या है molar mass, that's not a total mass, that is molar mass. तो मोलर मास को एक्चुअली मोलर मास को आप क्या लिख सकते हो, Mass of each molecules into Avogadro number. भाई एवोगाड्रो नंबर के इतना ही पार्टिकल्स को तो आप एक मोल बोल रहे हो ना, तो सभी के मास को जोड़ दोगे तो एक मोल का मास आ जाएगा, that is the molar mass. तो मैं यहाँ पर क्या लिख सकता हूँ, small m into N A. अब यहाँ पे देखो एक बहुत बड़ा मेरे पास रिलेशन आया यहाँ पर, क्या हो गया, एम से एम कैंसिल हो गया, एन ए से एन ए कैंसिल हो गया। तो यहाँ पर ई के kinetic energy is equal to क्या आ गया, three by two Boltzmann constant into temperature. ये मेरे पास काइनेटिक एनर्जी आ गया for a single molecules of a gas part. यानी यहाँ से एक रिलेशन आया थ्री बाई टू और बोल्ट्जमैन तो कांस्टेंट है ना, ये तो चेंज नहीं हो सकती है। तो काइनेटिक एनर्जी किस पे डिपेंड कर रही है, टेम्परेचर पे डिपेंड कर रही है, है ना। तो सबसे पहली बात तो मैं यहाँ पर ये लिख सकता हूँ कि kinetic energy of a gas molecules is directly proportional to temperature. दूसरी बात यह है कि एक सिंगल गैस मॉलिक्यूल्स की अगर बात करोगे, अगर टेम्परेचर सेम है, मान लो हाइड्रोजन के भी गैस है, ऑक्सीजन के भी गैस है, नाइट्रोजन के भी गैस है, सभी में टेम्परेचर सेम है, तो क्या उनकी काइनेटिक एनर्जी अलग-अलग होगी या एक ही होगी? क्या अलग-अलग होगी कि एक ही होगी? मान लो मेरे पास तीन टाइप्स के मॉलिक्यूल्स हैं, तो क्या सबकी काइनेटिक एनर्जी अलग-अलग होगी कि एक ही होगी? तो आंसर क्या होगा यहाँ पर, एक ही होगी, क्योंकि आप थ्री बाई टू के तो सब में रखोगे ना, थ्री बाई टू के बोल्ट्जमैन, तो अब टेम्परेचर भी सेम है तो टी भी वही रखोगे। तो आप यहाँ पे कह सकते हो कि सेम टेम्परेचर पर ऑल गैसेस के kinetic energy of each molecules will remain same. तो यहाँ पर आप लिख सकते हो for all gases at a given temperature kinetic energy of each molecule, क्योंकि एक सिंगल मॉलिक्यूल के लिए आप निकाले हो, is same, चाहे वो हाइड्रोजन के लिए, क्योंकि आप रखोगे one by three two, sorry three by two K Boltzmann constant to T, तो that is the very important relation for the kinetic energy. समझ में आया बेटा यहाँ तक क्लियर है ना? यानी मेरा काइनेटिक एनर्जी जो आया है that is three by two Boltzmann constant into temperature, and that is kinetic energy for a single molecules of gas, for a single molecule of gas. अगर मान लीजिए मेरे पास n, n mole of gas है, for n mole of gas, for n mole of gas, gas के पास कितने मोल्स है बेटा, n मोल है। अब n मोल ऑफ गैस यहाँ पर दिया हुआ है, तो मुझे एक बात बताओ कि n moles में कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे?
एन मोल ऑफ़ गैस में कितने नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स होंगे? एक सिंगल मोल रहेगा तो उसमें कितने नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स होंगे? एवोगाड्रो नंबर के बराबर तो आप एन इंटू यानी अगर मैं इसको कैपिटल एन मानूं तो एन इंटू एन ए तो काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर कितना हो जाएगा बेटा बताओ? एक मॉलिक्यूल के लिए पता है तो एन से गुना कर दो। For for n mole of gas तो क्या हो जाएगा? Three by two Boltzmann constant into T तो यहाँ पर क्या लिख सकते हो आप? N into N A into क्या लिख सकते हो? Three by two Boltzmann constant into temperature आगे बात समझ में बेटा यहाँ तक? अब यहाँ पर जो बोल्ट्जमैन कांस्टेंट है ना आपका तो Boltzmann constant is equal to आप क्या लिख सकते हो? आर बाई एन ए भी लिख सकते हो ना? ठीक है? तो यहाँ पर मैं क्या लिख सकता हूँ? Kinetic energy of n mole of gases तो kinetic energy is equal to small n into N A into क्या लिख सकते हो आप? Three by two into Boltzmann constant की जगह पे क्या लिख सकते हो? R by N A into T अब आर बाई एन ए और R by N A cancel हो गया तो क्या बच गया मेरा? Three by two N R T that is the total kinetic energy for n mole of gases यानी सिंपली अगर मैं इसको कहूँ तो kinetic energy is equal to three by two N R T ये फॉर्मूला किसके लिए है बेटा? For n mole of gases okay clear है? यहाँ तक किसी को कोई डाउट नहीं ना? चलिए, यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया हुआ है। Increase in temperature of a gas filled in container would leads to अगर किसी एक कंटेनर है, उसमें गैस रखा हुआ है, अगर उसमें टेम्परेचर को आप बढ़ाओगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा? तो क्या हो जाएगा बेटा? Increase in its kinetic energy यानी उसकी काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी? बढ़ जाएगी, है ना? अभी भी पढ़े हो काइनेटिक एनर्जी किस पे हमारी डिपेंड करती है? यानी kinetic energy is directly proportional to temperature okay next देख लीजिए मीन फ्री पाथ ठीक है ना? सबसे पहले हम समझते हैं बेटा free path free path actually क्या होता है ना कि जो भी मॉलिक्यूल्स है, मान लीजिए मॉलिक्यूल्स है है ना, ये मॉलिक्यूल्स है, ये जाके कोलिजन किया, फिर ये ऐसे ना मॉलिक्यूल धन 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 कोलिजन करा, आपस में क्या रहे हैं तो बिल्कुल टकरा रहे हैं तो एक कोलिजन किया, फिर दूसरा किया, फिर तीसरा किया, फिर चौथा किया तो एक कोलिजन से लेकर दूसरे कोलिजन के बीच में कुछ देर तक फ्रीली वो मूव किया। मूव किया होगा ना, जैसे एक बार मॉलिक्यूल आया, टकराया, फिर वो नेक्स्ट कोलिजन के लिए गया। तो एक बार टक्कर होने के बाद वो दूसरे कोलिजन से तीसरे कोलिजन तक होने से पहले वो कुछ तो फ्रीली मूव किया होगा, कुछ तो उसने डिस्टेंस कवर किया होगा, कुछ तो दूरियाँ उसने तय की होगी, इसको हम बोलते हैं फ्री पाथ।
है ना? तो बहुत सारे फ्री पाथ हो जाएँगे लैम्डा वन फिर यहाँ से यहाँ कोलिजन करने से पहले वो कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करेगा लैम्डा टू फिर क्या हो जाएगा लैम्डा थ्री ऐसे ऐसे करके कितने नंबर ऑफ़ आपके फ्री पाथ हैंगे लैम्डा एन आपको क्या निकालना है? Mean free path you have to find mean free path तो मीन फ्री पाथ के लिए हमको क्या करना पड़ेगा? सभी को ऐड करो, है ना? एवरेज जो निकालते हो, और उसके बाद क्या कर दो? उसको डिवाइड कर दो तो आपका क्या आ जाएगा? मीन फ्री पाथ आ जाएगा। यानी मीन फ्री पाथ सबसे पहले फ्री पाथ समझ गया ना? डिफरेंट एक एक कोलिजन से दूसरे कोलिजन के बीच में जब वो फ्रीली मूव करे आसानी से जो मूव कर रहा है, आज़ादी से जो मूव कर रहा है है ना? उसको हम बोलते हैं फ्री पाथ अब सारे फ्री पाथ को जोड़ के और उतने नंबर से डिवाइड कर दो, आपका मीन निकल जाएगा मतलब एवरेज निकल जाएगा। आप लैम्डा एम यानी मीन फ्री पाथ निकालने के लिए आप क्या करोगे? Lambda one lambda one two lambda three so कहाँ तक चला जाएगा बेटा? लैम्डा एन तक चला जाएगा डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा N that is the mean free path आ जाएगा ना? ऐसे ही मीन निकालते हो। कैसे निकालते हो बेटा? ऐसे ही निकालते हो। अब एक और मीन फ्री पाथ निकालने का मेरे पास आ, मतलब मेथड है जो बहुत इंपॉर्टेंट है and that is lambda m is equal to ये फॉर्मूला भी बहुत इंपॉर्टेंट है। One by root under two n pi d square इससे भी आप मीन फ्री पाथ जो है निकाल सकते हो। जहाँ पर लैम्डा एम क्या है आपको पता ही है। मीन फ्री पाथ एन जो है ना यहाँ पर, इसको बोलते हैं बेटा नंबर डेंसिटी यहाँ जो एन जो है, इसको हम बोलते हैं नंबर डेंसिटी और नंबर डेंसिटी का मतलब होता है number of molecules per unit volume यानी यूनिट वॉल्यूम में कितने नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स है। और ये जो जी जो है डायमीटर इसको हम बोलते हैं मॉलिक्यूलर डायमीटर इस फॉर्मूले से मैं लैम्डा यानी जब जहाँ पे डायमीटरोमीटर दिया रहेगा, वहाँ पर ये लगाओगे आप। जहाँ पे सिंपल इंडिविजुअल अगर आपको किसी का फ्री पाथ दिया है तो उसको जोड़ दो और टोटल से डिवाइड कर दो, आपका मीन फ्री पाथ निकल जाएगा। ओके क्लियर है यहाँ तक सभी आदमी को? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक और फॉर्मूला है in terms of Boltzmann constant and pressure यानी मीन फ्री पाथ का मैं फॉर्मूला लिख रहा हूँ। In terms of Boltzmann constant and pressure Boltzmann constant और प्रेशर के टर्म्स में मैं क्या लिख रहा हूँ? मीन फ्री पाथ लिख रहा हूँ, ठीक है ना? तो यहाँ पर मैं जब बोल्ट्जमैन कांस्टेंट और प्रेशर के टर्म्स में लिखूँगा, तब मेरा lambda m is equal to हो जाएगा बेटा Boltzmann constant into temperature divided by root two pi d square P. इस फॉर्मूले से मैं मीन फ्री पाथ निकाल सकता जहाँ के बी क्या है, ये जो है ना P is the pressure, pascal में रखना है आपको एसआई यूनिट में। टेम्परेचर हमेशा केल्विन में रखना है। डायमीटर अगर कोई और में दिया रहेगा तो आप नैनोमीटर में जनरली दिया रहता है तो नैनोमीटर को मीटर में कन्वर्ट कीजिएगा, और नैनोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए क्या करोगे आप, टेन पे पावर माइनस नाइन से गुना करोगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर आपको पता ही है बोल्ट्जमैन कांस्टेंट की जगह पे आप क्या लिख सकते हो, आर एन ए भी लिख सकते हो, यानी Boltzmann constant is equal to क्या होता है, gas constant divide by Avogadro number. तो इसको भी आप वहाँ पे रख सकते हो, इस टर्म्स में भी आप लिख सकते हो लैम्डा एम को। तो lambda M is equal to क्या हो जाएगा, R by Avogadro number into T into root two pi D square into P. तो lambda M is equal to हो जाएगा मेरा R T by root two pi D square N A A by P. इस टर्म्स में भी आप मीन फ्री पाथ को लिख सकते हो गैस कांस्टेंट के टर्म्स, ठीक है ना, क्लियर है बेटा। चलिए अब एक क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, the mean free path lambda for a gas molecule depends upon diameter D the molecules as. क्या आंसर होगा इसका? The mean free path of a gas molecule depends upon diameter D as the gas molecules. कैसे डिपेंड करेगा? अभी हम लोग देखें ना, lambda M is equal to diameter के साथ कैसे वेरी कर रहा है, one by root two pi N और क्या है डी स्क्वायर, ठीक है ना। तो बाकी चीजें कांस्टेंट है, तो लैम्डा एम किस पे डिपेंड कर रहा है, वन बाई डायमीटर के स्क्वायर पे डिपेंड कर रहा है, है ना, यानी ऑप्शन नंबर ए, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, the mean free path lambda of a gas with molecular diameter D and number density N can, ये तो सिंपल फार्मूला बेस्ड है, सिंपल फार्मूला पूछ दिया आपसे, समझ लीजिए। ये नीट 2020 का क्वेश्चन है, लेकिन समझिए सिंपल फार्मूला पूछ दिया आपसे। तो फार्मूला क्या होता है अभी बताएँ हम लोग, lambda M is equal to one by root two pi N D square, यानी ऑप्शन नंबर ए यहाँ भी हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। Current ideal gas in a closed container is slowly heated. एक आइडियल गैस है क्लोज कर slowly heated. As temperature increases, which of the statements are true? So the mean free path of molecules decreases, the mean collision time between the molecules decreases, the mean free path remains unchanged, the mean collision time remains unchanged. Actually क्या है ना कि जब भी आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो मॉलिक्यूल्स की जो कोलिजन की जो फ्रीक्वेंसी है वो बढ़ जाती है, है ना। तो एक टाइम होता है ना, time between two successive collision, जो लगातार कोलिजन के बीच में जो टाइम होता है उसको हम बोलते हैं बेटा रिलैक्सेशन टाइम।
क्या बोलते हैं? रिलैक्सेशन टाइम या आप इलेक्ट्रिसिटी में भी पढ़ोगे जब आप ट्वेल्थ क्लास में जाओगे तो उसको टॉ से हम लोग इंडिकेट करते हैं बेटा। तो ये जो रिलैक्सेशन टाइम है, ये टेम्परेचर पर डिपेंड करता है और टेम्परेचर बढ़ने के साथ एक्चुअली टेम्परेचर जब बढ़ाओगे तो कोलिजन फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगा। तो लगातार कोलिजन की टाइम क्या हो जाएगी? घट जाएगी ना, रिड्यूस हो जाएगी। तो यहाँ पर आप क्या करोगे? कोलिजन की टाइम रिड्यूस हो गई। अब कोलिजन की टाइम रिड्यूस हो गई तो एक तो ऑप्शन हो गया कि the mean collision time between the molecule. ये चूँकि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, नहीं एक से ज़्यादा भी करेक्ट हो सकते हैं। वैसे भी यहाँ पे स्टेटमेंट्स बोल रहा है तो एक से ज़्यादा भी करेक्ट हो सकते हैं। दूसरा क्या है, मीन फ्री पाथ जो है ना, ये टेम्परेचर पर डिपेंड नहीं करता है। Mean free path does not depends upon temperature, ठीक है। तो यानी बी और सी दोनों सही होंगे। क्लियर बेटा यहाँ तक सभी आदमी को? चलिए अब यहाँ पर एक और क्वेश्चन दिया हुआ है, ठीक है ना, आपको लैम्बडा निकालना है। तो सिंपली देखो यहाँ पर मैं आपको क्या करना है, तो वैल्यू ये दिया हुआ है, अच्छा देखो यहाँ पे प्रेशर दिया हुआ है और बोल्ट्जमैन कांस्टेंट दिया हुआ है। तो लैम्बडा कैसे निकालोगे आप, कैसे निकालोगे? Lambda m is equal to Boltzmann constant और प्रेशर वाला लगाओगे तो Boltzmann constant into temperature divided by two pi और क्या करोगे, डी स्क्वायर इंटू पी। अच्छा टेम्परेचर हमेशा किसमें रखना है, केल्विन में रखना है। तो यहाँ टेम्परेचर हमको किसमें दिया है, 27 डिग्री सेल्सियस। तो इसको ऐड कर दो 27 प्लस 273, यानी ये कितना हो जाएगा बेटा, 300 केल्विन। तो यहाँ पर सब चीज रख दो, कितना रख दोगे, 1.38 इंटू टेन पे पावर माइनस ट्वेंटी थ्री इंटू क्या कर दोगे, 300, फिर डिवाइड कर दो टू, सॉरी रूट टू होगा यहाँ पर। हम्म तो रूट टू हो गया यहाँ पर, तो रूट टू की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 1.42 point four two into pi, pi की वैल्यू थ्री पॉइंट, अच्छा यहाँ पे डायमीटर दिया हुआ है 0.3 नैनोमीटर। तो मैंने क्या कहा कि डायमीटर अगर दिया है 0.3 नैनोमीटर तो इसको मीटर में कन्वर्ट करो, 0.3 point three into ten power minus nine metre हो जाएगा। तो यहाँ पर कन्वर्ट करोगे तो कितना हो जाएगा, 0.3 point three into ten पे पावर माइनस नाइन का स्क्वायर इंटू क्या दिया प्रेशर, तो प्रेशर क्या है one into one point zero one दिया, मैं अप्रोक्सीमेट में लिखा वन इंटू टेन पर फाइव। अब सभी चीजों को क्या करना है, टेन पे पावर वगैरह को सॉल्व करो, यानी कितना हो जाएगा one point three eight into ten पे पावर माइनस ट्वेंटी वन लिख लो, क्योंकि ये जो दो जीरो है ना, यहाँ जो दो जीरो है इसमें से मैंने कम कर दिया है वहाँ पे, इंटू क्या हो गया थ्री हो गया, डिवाइड बाई कितना हो जाएगा one point four two into three point one four into क्या हो जाएगा zero point zero nine into ten power minus eighteen into ten power five. इन सभी को सॉल्व करोगे, ये एज आप सॉल्व करना है इसको एज अ होमवर्क आपके लिए रहेगा, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। सॉल्व करोगे तो 102 नैनोमीटर आपका आंसर आएगा।
ठीक है ना, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, ठीक है। जब आप सॉल्व करेंगे इसको तो 102 नैनोमीटर यानी lambda m is equal to आपका आ जाएगा लगभग 102 नैनोमीटर, यानी 10 पे पावर माइनस नाइन मीटर आ जाएगा, तो उसको आप नैनोमीटर लिख सकते हैं। क्लियर है यहाँ तक? चलिए एक और लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है, कह रहा है कि दो मॉलिक्यूल्स है, दोनों का डायमीटर दिया हुआ है, एक का डायमीटर वन एंगस्ट्रॉम, अच्छा एंगस्ट्रॉम समझते हैं ना आप, one angstrom is equal to होता है टेन पे पावर माइनस टेन मीटर, तो एंगस्ट्रॉम दिया हुआ है, तो कह रहा है calculate the ratio of mean free path of the molecules of two gases having molecular diameter one angstrom and two angstrom. दो गैसेस है, दोनों का डायमीटर दिया हुआ है, तो लैम्डा एम का रेशियो निकालना है। तो लैम्डा एम कैसे डिपेंड करता है बेटा, इनवर्स टू डायमीटर का स्क्वायर। तो आप इसको रेशियो में क्या लिख सकते हो mathematically, lambda m one by lambda m two is equal to आप क्या लिख सकते हो, डी टू का स्क्वायर डिवाइडेड बाई क्या लिख सकते हो, डी वन का स्क्वायर। ठीक है, अब यहाँ पर आप क्या लिख दो, lambda m one divided by lambda m two is equal to आप क्या लिख सकते हो, टू बाई वन, इसका आप क्या कर दो स्क्वायर। ठीक है, टू बाई वन हो गया। अब यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो, lambda m one divided by lambda m two is equal to four by one is equal to क्या हो जाएगा, four ratio one, that is the lambda, यानी option number B. Okay, clear है यहाँ तक? डन बेटा। चलिए नेक्स्ट आ जाइए, मैक्सवेल वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन। ये ग्राफ देखिए, मैक्सवेल वेलोसिटी डिस्ट्रीब्यूशन क्या कहता है कि ये ग्राफ दिया हुआ है, इधर जो है ना, इधर ये तो आपका स्पीड दिया हुआ है, इधर इधर क्या दिया हुआ आपका स्पीड दिया हुआ है, और इधर दिया हुआ है फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स, यानी इस साइड में आपका क्या दिया हुआ है, फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स। ठीक है, तो हर, हर यानी मान लो कि यहाँ पर जो स्पीड है मॉलिक्यूल्स की, गैसेस क्या है ना रैंडमली मूव कर रहे हैं, और गैसेस मान लीजिए कि एक मोल गैस है तो उसमें six point zero two three into ten power twenty three particles है, तो सबकी स्पीड तो एक जैसी है नहीं, सब आप अलग-अलग स्पीड से मूव कर रहे हैं, अलग-अलग कोई स्पीड से कोलाइड कर रहे हैं, तो सबकी स्पीड डिफरेंट डिफरेंट है, है ना। तो यहाँ पर भी कुछ स्पीड होगा वो इतने फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल से, यहाँ पर भी कुछ स्पीड है वो इतने फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल से, यहाँ पर भी कुछ स्पीड है ये इतने फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल से। एक पर्टिकुलर स्पीड यहाँ पर दिखाई दे रहा है जो सबसे ज्यादा number of fraction, largest fraction of molecule जो है वो एक पर्टिकुलर स्पीड को एक्वायर्स किए हुए हैं।
यानी आप इसको ऐसे समझो कि इस क्लास में है, एक सब्जेक्ट के मार्क्स बताया गया तो हर स्टूडेंट के डिफरेंट डिफरेंट मार्क्स होंगे। किसी के 60 होंगे, किसी के 90 होंगे, किसी के 20 होंगे, किसी के 85 होंगे, किसी के 100 होंगे, मतलब डिफरेंट डिफरेंट मार्क्स। लेकिन एक पर्टिकुलर मार्क्स मान लिया 60 जो है ज्यादातर स्टूडेंट के पास वो 60 नंबर, तो इसको हम बोलेंगे मोस्ट प्रोबेबल मार्क्स, यानी ज्यादातर मोस्ट फ्रैक्शन ऑफ स्टूडेंट जो है इस मार्क्स को एक्वायर किया हुआ है, है ना। तो वैसे ही गैस के मॉलिक्यूल जो है एक particular speed of particular speed जो है वो सबसे ज्यादा गैस के मॉलिक्यूल्स उस स्पीड को एक्वायर किए हुए, उसको हम बोलेंगे मोस्ट प्रोबेबल स्पीड, यानी largest fraction of molecules acquire this speed is known as most probable speed. Clear बात समझ में आ गई ना, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड क्या है, ठीक है ना। तो इसको हम लोग बोलेंगे मोस्ट प्रोबेबल स्पीड, जिसको आप वीएमपीएस भी बोल सकते हो, मोस्ट प्रोबेबल स्पीड, यानी largest fraction of number of molecules जो है ये इस स्पीड को एक्वायर किए गए, या फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल्स कह लो, ठीक है। तो देख रहे हो ना, सबसे ज्यादा यहाँ ग्राफ देखो, एक पर्टिकुलर स्पीड पर वो सबसे ज्यादा मॉलिक्यूल्स, फ्रैक्शन ऑफ मॉलिक्यूल जो है सबसे ज्यादा इस पर्टिकुलर स्पीड पर है। फिर एवरेज भी है, अभी हम लोग एवरेज डिस्कस करेंगे, फिर आरएमएस तो हम लोग पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपको आरएमएस स्पीड दिया हुआ है, ठीक है ना। अब अभी पिछले क्लास में भी, अभी प्रीवियस भी हम लोग डिस्कस किए थे कि V RMS is equal to क्या होता है बेटा बताओ। तो V RMS is equal to होता है three R T by M, that is V RMS ना। अब आर की जगह आप क्या पुट कर सकते हो बेटा, Boltzmann constant into Avogadro number, एक तो ये आ ही गया, तो आप क्या लिख सकते हो, V R M S is equal to root under three Boltzmann constant into temperature divided by Avogadro number और मास ऑफ गैस मॉलिक्यूल्स के आपको आप क्या लिख सकते हो, सॉरी ऊपर में मल्टीप्लाई करना, Avogadro number into mass of each molecules into Avogadro number. बात समझ में है ना। नीचे मोलर मास को तो आप मल्टीप्लाई कर सकते हो, total mass of each molecules into Avogadro number, तो Avogadro number Avogadro number cancel हो गया, यानी एक और फॉर्मूला बन रहा है मेरा बन जाएगा three K B T by small, that is also V R M S, है ना। अच्छा एक चीज और बताओ, मैंने प्रीवियस क्लास में डिस्कस किया था pressure is equal to rho by M into R T, प्रीवियस क्लास में जब डेंसिटी आइडियल गैस इक्वेशन में जब डेंसिटी के फॉर्म में मैं लेके गया था तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा? P by rho is equal to R T by M. तो यहाँ पर मैं आर टी बाई एम है ना, वी आर एम एस में ये आर टी बाई एम है ना बेटा, तो इसके पास मैं पी बाई रो भी लिख सकता हूँ, यानी मेरा एक और फॉर्मूला बन जाएगा थ्री पी बाई रो, यानी तीन फॉर्मूले हमारे पास बन गए वी आर एम एस निकालने का, है ना। तीन फॉर्मूले बने ना बेटा, ये वी आर एम एस ही दिया हुआ है, ये रूट में जो दिया हुआ है, बाहर जो लगाया हुआ है ना, वो वी आर एम एस का स्क्वायर किया हुआ है, तो वी आर एम एस का स्क्वायर तो होता ही है, ठीक है ना। यानी मेरे पास तीन फॉर्मूला बन गया वी आर एम एस निकालने का। एक तो बन गया मेरा three R T by M, similarly एक और क्या बन गया बेटा, बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के टर्म्स में बन जाएगा three Boltzmann constant temperature by small m, small m यहाँ मास ऑफ ईच मॉलिक्यूल्स है, ठीक है ना। और सिमिलरली बन गया मेरा root under three P by density. Clear है, इससे हम वी आर एम एस निकाल सकते हैं। सिमिलरली एवरेज, एवरेज क्या आता है, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स है, कोई we one speed से मूव कर रहा है, कोई we to speed से मूव कर रहा है, कोई we three speed से मूव कर रहा है, ऐसे ऐसे करके एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स से we one speed से मूव कर रहा है। तो एवरेज आप कैसे निकालोगे, V one plus V two plus V three so on कहाँ तक चला जाएगा, वी एन तक, और जितना रहेगा उससे डिवाइड कर दोगे क्या हो जाएगा, वी एन हो जाएगा। सिमिलरली एवरेज निकालने का क्या फॉर्मूला यहाँ पर लिख रहा है, V average is equal to root under eight by pi R T by M. अब आर टी बाई एम की जगह पे पी बाई रो भी लिख सकते हो, अभी प्रीवियस क्लास में यहाँ पे डिस्कस किए। आर टी बाई एम की जगह पे आप पी बाई रो भी लिख सकते हो, तो यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो, root under eight by pi pressure by density. और बोल्ट्जमैन कांस्टेंट are की जगह क्या लिख सकते हो आप, Boltzmann constant into Avogadro number, और मॉलिक्यूलर मास को भी आप क्या लिख सकते हो, मॉलिक्यूलर मास को भी लिख सकते हो आप small m into Avogadro number. तो इसको आप सॉल्व करोगे तो V average is equal to क्या हो जाएगा, root under eight by pi तो रहेगा ही, Boltzmann constant temperature divided by mass. हमेशा यहाँ पर देखिए मोलर मास जो है वो केजी में रखना है और टेम्परेचर जो है वो केल्विन में रखना है, ये ध्यान रखिएगा। तभी R eight point three one four into ten power minus twenty three joule per kelvin लेगा। फिर आ गया मोस्ट प्रोबेबल स्पीड, है ना, वी एम पी एस में लिख देता हूँ मोस्ट प्रोबेबल स्पीड, उसका फॉर्मूला क्या है, two R T by M. अब आर टी बाई एम की जगह पे आप प्रेशर बाई डेंसिटी भी लिख सकते हो, तो टू प्रेशर बाई डेंसिटी, और बोल्ट्जमैन कांस्टेंट के टर्म्स में हमारा क्या आ गया है, two Boltzmann constant by small M. Capital M molar mass है और small M mass of each molecules है। अच्छा, तीनों का अगर रेशियो में निकालूं, है ना, V R M S ratio V average ratio V M P S, तो क्या हो जाएगा बेटा बताओ, आर एम एस कितना है, three R T by M, और ये कितना है बेटा, एट बाई एवरेज क्या है? Eight by pi R T by M और मोस्ट प्रोबेबल क्या है? Two R T by M तो इनका रेशियो क्या हो जाएगा? तीनों कट जाएँगे ना? कट जाएँगे। R T by M R T by M R T by M यानी क्या बच जाएगा? Root three ratio eight by pi ratio root two. Eight by pi को आप टू पॉइंट फाइव के लगभग आएगा तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, root three ratio root two point five ratio root two. ये आ गया आपका V R M S ratio V average ratio V most probable speed. Clear है? अच्छा सबसे ज़्यादा वैल्यू में कौन ज़्यादा है? देखो, सबसे ज़्यादा रूट में थ्री आर टी, ये देखो रूट थ्री फिर ढाई फिर टू, तो आरएमएस है पहले, उसके बाद एवरेज है, उसके बाद वीएमपीएस है। यानी सबसे बड़ा जो है ना वी आरएमएस मैग्नीट्यूड में सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी किसकी है होने की? यानी सबसे ज़्यादा स्पीड मॉलिक्यूल्स जो रखे हुए रहता है वो सब प्रोबेबिलिटी है वीएमपीएस। यानी अगर मेरे पास गैस के मॉलिक्यूल्स है तो एक ऐसी स्पीड है जो ज़्यादातर मॉलिक्यूल जो एक्वायर किया गया, ज्यादा largest number of molecules acquire किए गए, तो नंबर ज़्यादा है, बट वैल्यूज में मैग्नीट्यूड में अगर बात करो तो आरएमएस की वैल्यू सबसे ज्यादा होती है, उसके बाद एवरेज की वैल्यू होती है और उसके बाद एमपीएस की वैल्यू होती है। ठीक है, आ गई बात समझ में तीनों? ये रिलेशन हमको याद रखना है। एट बाई पाई को अभी मैंने टू पॉइंट फाइव बताया, यहाँ पे एमपीएस दिया हुआ है, मैं आपको आरएमएस बताया था पिछले स्लाइड में, तो पहले वी आरएमएस है, फिर वी एवरेज है, फिर वी एमपीएस है। ठीक है, यहाँ तक सभी आदमी को समझ में आ गया? एनीबॉडी हैव डाउट? चलिए, thank you very much and have a lovely evening.